Hello guys, Investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्कीम के बारे में बात करेंगे जिसके अंदर आप एक मुश्त पैसा जमा करके दोस्तों कई सारे बेनिफिट्स ले सकते हैं। इसमें आपको टैक्स का बेनिफिट भी देखने को मिलेगा। इवन अगर आप मंथली बेसिस पर इनकम जनरेट करना चाहते हैं तो आप इसके अंदर वो भी बेनिफिट ले सकते हैं। इस स्कीम का नाम है S B I long term equity fund. ये एक SBI के अंदर जो S B I A M C है उसके अंदर एक Mutual Fund स्कीम है जो कि लॉन्ग टर्म जो कैटेगरी की कंपनीज होती हैं उनके अंदर इसके पैसे को इन्वेस्ट किया जाता है। ये एक E L S S fund है जिसका तीन साल का लॉक इन पीरियड है। अब दोस्तों, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस स्कीम के अंदर एस I P शुरू करते हैं या लमसम में पैसा इन्वेस्ट करके छोड़ते हैं। इसका यूज़ आप टैक्स सेविंग के लिए करते हैं या मंथली इनकम के लिए करते हैं। एक ही फंड के अंदर आप जिस तरह से चाहें उस तरह से अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं। मान लीजिए, सबसे पहले मैं आपको इसका जो बेसिक इसके रिटर्न्स हैं उसके बारे में बता देता हूँ। जब से ये फंड शुरू हुआ है तब से लेकर आज तक इसने 14% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। पिछले पाँच साल के भी इसके रिटर्न 13.62% के हैं। पिछले तीन साल के इसके रिटर्न 30.79% के हैं। इसका मतलब ये है दोस्तों कि पिछले तीन साल से जो लोग इसके अंदर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उनका पैसा 30.79% से ग्रो हो रहा है। पिछले एक साल के इसके रिटर्न 22.67% के हैं। पिछले छः महीने में इसने 5.30% के रिटर्न्स प्रोवाइड कराए हैं। अब जैसा इस फंड का नाम है वैसी ही कैटेगरी की कंपनीज़ के अंदर ये अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है, क्योंकि ये long term equity fund है तो ICICI bank, L and T, Cummins India limited, Reliance industry limited, H D F C bank, State Bank of India, Bharti Airtel, M and M, Axis bank, I T C जैसी दिग्गज कंपनीज़ के अंदर ये अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। इसका फंड साइज़ भी काफ़ी बड़ा है, twelve thousand nine hundred and ninety eight, almost thirteen thousand crore rupees का इसका फंड साइज़ है। अब दोस्तों, इसके अंदर आप जिस तरह से चाहें उस तरह से पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आप इसके अंदर मंथली बेसिस पर पच्चीस सौ रुपये महीने की एस I P करते हैं और ओवरऑल जैसा हमने देखा है इसने चौदह परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं। तो अगर ये चौदह परसेंट के रिटर्न्स देता रहता है तो पाँच साल में हमारा टोटल पैसा एक लाख पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट होगा और एस्टिमेटेड रिटर्न्स जो हमें मिलेंगे वो अड़सठ हज़ार यानी सिक्सटी एट थाउजेंड के मिलेंगे और फाइनल अमाउंट हमारा कितना हो जाएगा, दो लाख अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास। अब इसमें से सिर्फ टैक्स का डिडक्शन होगा और फाइनल अमाउंट जो है वो हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। इसी तरह से अगर आप इस पच्चीस सौ रुपये महीने के इन्वेस्टमेंट को अगले पंद्रह साल तक करते हैं तो पंद्रह साल इन्वेस्टमेंट करने के बाद में चार लाख पचास हज़ार रुपये का टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट होगा।
दस लाख बयासी हज़ार रुपये के हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स मिलेंगे और फाइनल वैल्यू हमारी पंद्रह लाख बत्तीस हज़ार रुपये की हो चुकी होगी। अब दोस्तों 20 साल के टाइम पीरियड की अगर हम बात करें तो 6 लाख रुपए का टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट होगा, छब्बीस लाख नब्बे हज़ार रुपये के हमें रिटर्न्स मिलेंगे और बत्तीस लाख नब्बे हज़ार रुपये की फाइनल हमारी वैल्यू हो चुकी होगी। इसी तरह से अगर हम बात करें लगभग दोस्तों हमारा ये पैसा एक करोड़ रुपए में कितने दिन में कन्वर्ट हो सकता है, तो पच्चीस सौ रुपये महीने की एसआईपी अगर आप अगले अट्ठाईस साल तक करते हैं तो आठ लाख चालीस हज़ार रुपये का मात्र हमारा इन्वेस्टमेंट होगा। अगर ये चौदह परसेंट के रिटर्न हमें फंड देता रहता है तो छियानवे हज़ार छियानवे लाख चौबीस हज़ार रुपये के हमें रिटर्न्स मिलेंगे और फाइनल हमारी वैल्यू जो हमने इन्वेस्ट किया आठ लाख चालीस हज़ार रुपये और छियानवे लाख चौबीस हज़ार रुपये, इन दोनों को मिलाकर फाइनली एक करोड़ चार लाख रुपये की हमारी वैल्यू ऑलमोस्ट हो चुकी होगी। अब इसमें से जो एल टी सी जी है यानी कि long term capital gain tax है, सिर्फ उसी का डिडक्शन होगा जो ऑलमोस्ट टेन परसेंट होता है, बाकी का अमाउंट हमारे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अब दोस्तों अगर आप चाहें तो इसके अंदर लमसम पैसा इन्वेस्ट करके भी छोड़ सकते हैं। मान लीजिए आप इसके अंदर एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके छोड़ते हैं, उस केस में चौदह परसेंट के अगर ये हमें रिटर्न देता रहता है तो अगले अट्ठाईस साल में हमारा एक लाख रुपए बढ़कर उनतालीस लाख बीस हज़ार रुपये हो जाएगा, क्योंकि अड़तीस लाख बीस हज़ार रुपये के हमें एस्टिमेटेड रिटर्न्स इसके अंदर से मिल चुके होंगे। इसी तरह से अगर हम बात करें पाँच साल के टाइम पीरियड की तो हमारा एक लाख रुपये बढ़कर एक लाख बानवे हज़ार रुपये हो जाएगा, क्योंकि बानवे हज़ार रुपये के ऑलमोस्ट हमें रिटर्न्स इसके अंदर से मिल चुके होंगे। पंद्रह साल के टाइम पीरियड में दोस्तों एक लाख रुपये हमारा बढ़कर सात लाख तेरह हज़ार रुपये हो जाएगा, क्योंकि हमें छः लाख तेरह हज़ार रुपये के इसके अंदर से रिटर्न्स मिल चुके होंगे। अब दोस्तों आप अगर चाहें तो लमसम इन्वेस्टमेंट करके आप मंथली बेसिस पर इसके अंदर withdrawal भी लगा सकते हैं। मान लीजिए आप पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करते हैं और टोटल इन्वेस्टमेंट का अगर आप पॉइंट एट परसेंट यानी कि चार हज़ार रुपये प्रति मंथ आप withdrawal लगाते हैं तो उस केस में, और ये चौदह परसेंट के हमें रिटर्न्स देता रहता है, तो चौदह परसेंट रिटर्न के हिसाब से जो पैसा हमने इन्वेस्ट किया है पाँच साल के बाद में वो बढ़कर छः लाख पच्चीस हज़ार रुपये हो जाएगा और दो लाख चालीस हज़ार रुपये के हम इसके अंदर से एस्टिमेटेड रिटर्न्स भी ले चुके होंगे, withdrawal भी इसके अंदर से ले चुके होंगे। यहाँ हमें दो बेनिफिट्स एक साथ देखने को मिल रहे हैं। पहला, हमारा पाँच लाख रुपए बढ़कर जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी बढ़ रहा है, दूसरी तरफ जो हमारा withdrawal है वो भी हमें मंथली बेसिस पर मिल रहा है। इस पूरे प्रोसेस के अंदर अगर आप मान लीजिए इसके अंदर सपोज़ कीजिए पंद्रह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो आप बारह हज़ार रुपये प्रति मंथ का withdrawal लगा सकते हैं। जब भी आप दोस्तों withdrawal लगाएं तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने इन्वेस्टमेंट का सिर्फ पॉइंट एट परसेंट ही withdrawal के रूप में लगाना है। उससे क्या होगा, जो आपका इन्वेस्टमेंट है उस इन्वेस्टमेंट पर किसी भी तरह का कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा।
अगर आप पंद्रह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो बारह हज़ार रुपये का आप withdrawal लगा सकते हैं और चौदह परसेंट के रिटर्न अगर ये प्रोवाइड कराता रहता है तो पाँच साल में हमारा पंद्रह लाख रुपए बढ़कर सत्रह लाख छिहत्तर हज़ार रुपये हो जाएगा और सात लाख बीस हज़ार रुपये का हम withdrawal भी ले चुके होंगे। इस पूरे प्रोसेस को अगर मान लीजिए हम पंद्रह साल तक चलाते हैं तो जितना हमने इन्वेस्टमेंट किया है उससे दोगुनी हमारे फंड की वैल्यू हो चुकी होगी, यानी कि बत्तीस लाख बाईस हज़ार रुपये और इक्कीस लाख साठ हज़ार रुपये का हम withdrawal भी इसके अंदर से ले चुके होंगे। ठीक है, तो इस Mutual Fund के अंदर आप किसी भी तरह से अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो एस आई पी भी कर सकते हैं, आप अगर चाहें तो लमसम पैसा इन्वेस्ट करके छोड़ भी सकते हैं। और क्योंकि ये E L S S fund है तो इसके अंदर आपको टैक्स सेविंग का भी पूरा पूरा बेनिफिट मिलता है। तीन साल का इसका लॉक इन पीरियड है। आप एक बार पैसा इन्वेस्ट करके इसके अंदर से आप तीन साल तक पैसा नहीं निकाल सकते। अब दोस्तों आप इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं? इन्वेस्टमेंट करने के अलग-अलग तरीके हैं। या तो आप किसी एजेंट के थ्रू भी कर सकते हैं। एजेंट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करने का एक नुकसान होता है। शुरुआत में तो दोस्तों एक कमीशन जाता है उन लोगों को, शुरुआत में उस कमीशन का कोई ख़ास इम्पैक्ट हमारे फंड पर नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से चेक करेंगे तो फिर आपका अच्छा खासा पैसा या अच्छा खासा रिटर्न दोस्तों उस पर्सन को कमीशन के रूप में चला जाता है। तो उससे बचने के लिए सबसे बेस्ट तरीका है कि आप खुद से इन्वेस्टमेंट करें। चाहे तो आप SBI की वेबसाइट से कर सकते हैं या फिर आप दोस्तों अपना डीमैट अकाउंट ओपन करके भी एसआईपी या लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको खुद का डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो आप ज़ीरोधा, एंजल वन या फिर Paytm Money के द्वारा भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस फंड का नाम है दोस्तों SBI long term equity fund. ये एक direct growth plan है। धन्यवाद।